हेलो भाई लो केसे हो आप सब तो फाइंडरे एसुस एंफर मैक्स प्रो एंवन या फिर मैक्स प्रो एंटू में एंड्रोइड 10 हमें देखने को मिल रहा है और साथ ही आज आपका भाई आपको बताएंगा कि इस अपडेट को क्या आप अभी कर सकते हैं या फिर आपको है तो कुछ मेजर प्रॉब्लम तो यही है कि जिसका जो है चार्ज नहीं होना या फिर बैटर ड्रेन होना क्योंकि यह जो है इतना स्टेबल नहीं है इसका सॉफ्ट है जहां पर आपको इतना अच्छा एंट्रवेज मिल रहा है तो काफी अच्छी बात है तो सबसे पहले जो है तो आपको जो है एक्षाद के जाना होगा कियुक्गिध्य ह afraid यह एपको नहीं मिलेंगा यह बीटा में और आप यहां पे काम है कि में आपको यहां पर बाता दो सबसे पहले आपको डिसक्रेप्षिन से पिल डाउनलूड करना होगा तो आपके यहां यहां तो यहां पे 2017 से एक प्रोड टान weई को मेरे चाहे ले जाना हैं पिले से सीच ऑन आफ करते हैं या फिर री स्टार्ट करते हैं तो आपके फोर में यह फाइल डिरेक्ट हो जाती है और आप इसको अपडेट कर सकते हैं तो मैं कर लेता हूँ इसको यहां पे अपग्रेट एंड्रोइड 9 से एंड्रोइड 10 में और देखता हूँ कि इसमें कितने सारे इसमें देखने को मिल रहा है और साथी आगे आपको बताऊंगा करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत दोस्ति यहां पर पूछ रहे हैं कहां गायब हो चुका हूँ या फिर जो है मैं यहां पर रेगुलर वीडियो क्यों नहीं डाल रहा हूँ तो यहां पर आपको दीरे दीरे वीडियो मिलते रहेंगी और एक बार हम फ्लो में आ गए तो उसके बाद आपको regular मिलते रहेंगी तो यहाँ पे फोन हमारा restart हो चुका है और अब देखते हैं यहाँ पे डेटा उन करके कि हमारे फोन में यह कैसे यहां पर कितना टायम लेती है और कितना यहां पर इसको एंजॉइ करबाएंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर सिस्टम फाइल डिडेक्ट होचुकी हमारी यहां पर और हम यहां पर इसको update कर सकते हैं तो जस्ट आपको यही तरीका मैक्स प्रो एंवन या फिर आपकी पास मैक्स प्रो एंटू है दोनुवी ही आप यहां पे इसको कर सकते हैं और अगर आप इसको एक बार एंड्रोइट 10 में कर लेते हैं अपडेट उसके बाद अगर आपको डाउंग्रेट करना है तो ध्यान क отдale तो इसक बाते हैं अपको डिटा यहां यहां से क्सम्न पॉर्मेटन हो यांप् उपडेट हो रहा है और अभंडेखक यहां कि इतना टायम लेता है तुम है कर ने फिन यहां पर ऑफिशल एंडरोइड 10 जो है Zenfone Max Pro M1 और M2 में हमें देखने को मिल रहा है तो यहां पर मैं आपसे यही गाइना चाहूंगा कि अभी यह जो है पीटा में है तो इसलिए आप यहां पर थोड़ा वेट करें तो आपके लिए बैटर रहेंगा क्योंकि हमें नहीं बता है कि इसमें कौन-कौन से बग्स है चाहिए फिर कॉल ड्रॉप हो या फिर साउंड इशू या फिर चार्जी या बैटर लाइफ का जब तक कि आपको यहां पर परफेक्ट किसी का अच्छे से रिव नहीं मिल जाता है कि इस फोन में क्या प्रॉब्लम है या फिर जो हम इसको ले तो मैं कहना चाहूंगा कि आप यहां पर वेट करें ताके आपको एक स्टेबल ओवेस मिल जाए आप थोड़ा बहुत आपको यूए में जो है चैंजे देखने को मिल रहा है अधर यहां पर सारा का सारा वैसा ही आपको देखने को मिलता है कोई भी साथा चैंजे नहीं है साथ ही यहां पर अभी camera 2 API ताकि हम गूगल camera यहां पर यूज कर भाए तो मेरे फोन में पहले सी यहां पर camera 2 API अनेवल था तो इसलिए मैं बता नहीं सकता कि android 10 में आपको यहां पर camera 2 API अनेवल बिल रहा है तो जिन बंदों का नहीं है तो वह दरूर चेक कर लेना अगर तो देख सकते हो आप यहां पर तो मैं जो यहां पर अभी आपको डेटेल में नहीं बता सकता बस इतना ही बता सकता हो कि यहां पर आपको इस तरह सी अपडेट करना है और सेम साली चीज़ें वेसी आपको देखने को मिल रही है तो यह था भया हमारा यहां पे android 10 जो android 9 से android 10 में कैसे अपडेट करना है Zenfone Max Pro M1 या फिर Max Pro M2 के लिए और कुछ बाते मैंने आपको बता ही है जैसे camera 2 API और किन बंदों को यह अपडेट करना चाहिए और किन को नहीं मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि थोड़ा अगर आप वेट करोंगे तो आपके लिए अच्छा रहेंगा ताकि आपको एक stable OS मिल जाए और आप जो android 10 को आपके Max Pro M1 या फिर Max Pro M2 में इंजॉय कर सके तो यह थी एक चोटी सी वीडियो जहां पर मैंने यह सारी चीज़े बता ही है और आपके लिए मैं जो इन दोनी फोन पर एक डिटेल वीडियो लेकर आने वालों जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आपको क्या बग्स या फिर क्या नए फीचर मिलत क्या हुआ है